हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें गांव के लोग दिखाए जाते हैं। वे लोग किसी फेस्टिवल के बारे में बात कर रहे थे और यहीं पर हमें यह भी बात पता चलती है कि गांव के सारे लोग जनरल मैन की काफी इज्जत करते हैं, क्योंकि जनरल मैन हमेशा से उनके साथ काफी अच्छा बर्ताव करता आ रहा है। तभी हमें जोरदार धमाके की आवाज सुनाई देती है, जिसे सुनकर सारे लोग समझ जाते हैं कि इस बार जनरल मैन किसी स्ट्रोंग अपोनेंट के साथ लड़ रहा है और इसके कारण फाइट खत्म होने में टाइम भी लग सकता है। तो दूसरी तरफ हम लियांग और जनरल मैन को लड़ते हुए देखते हैं, जिस दौरान जनरल मैन अर्थ एलिमेंट का पूरा इस्तेमाल कर रहा था। यहाँ तक कि उसकी पावर लियांग के खतरनाक कैनन फ्लेम्स को रोकने में कामयाब होती है, जिसके बाद वो अपनी पावर का यूज करके लियांग के ऊपर पत्थरों से एक पहाड़ बनाता है, जो कि लियांग के ऊपर गिरने ही वाला था कि तभी बीच में शूचू आ जाता है, लेकिन लियांग उसे वापस जाने के लिए कहता है, जिस पर शूचू पहले तो मना करता है, मगर लियांग के एक बार और कहने पर वो वहां से गायब हो जाता है। अब इसके बाद लियांग कैनन फ्लेम से भी ज्यादा खतरनाक मैजिक का यूज करता है, जिससे पहले तो कुछ नहीं होता। और यह चीज देखकर जनरल मैन उससे कहता है कि बैटल फील्ड में तेजी से काम करना होता है लियांग, मगर तभी लियांग का मैजिक अपना जलवा दिखाता है। दरअसल उसने सीधे जनरल मैन को ही टारगेट किया था। यह देखकर शियालिंग लियांग से कहती है कि क्या तुम जनरल मैन को जान से मारना चाहते हो, जिस पर लियांग उसे बताता है कि यह फ्लेम से सिर्फ स्पिरिट को ही हर्ट कर सकती है, इंसान इससे सिर्फ थोड़ा बहुत ही इंजर्ड होता है। मगर जब मैजिक का असर कम होता है तो लियांग हैरान रह जाता है, क्योंकि जनरल मैन को एक खरोच तक नहीं आई होती है। और ये कमाल उसकी गार्डियन स्पिरिट लिंग मिंग का था, जिसने सिल्वर हैंड्स में कन्वर्ट होकर जनरल मैन को फ्लेम्स से प्रोटेक्ट किया था। अब ये देखकर वे दोनों फिर से फाइट करने के बारे में सोचते हैं, जिस पर शियालिंग कहती है कि बस करो आप, बहुत हुआ, क्या आगे फाइट करके इस पूरे ब्लॉक को डिस्ट्रॉय करने का इरादा है? जिसे सुनकर जनरल मैन लियांग से पूछता है कि तुम क्या करना चाहते हो, जिस पर लियांग जवाब देता है कि अगर तुम हार मानते हो तो मैं तैयार हूँ। जिसे सुनकर जनरल मैन को अपने बचपन की याद आती है कि वो भी लियांग की तरह ही था, जिसके बाद वे दोनों फिर से फाइट करना शुरू कर देते हैं। तो दूसरी तरफ कमांडर अपनी स्पिरिट आर्मी के साथ गांव में आता है। दरअसल वो यहाँ पर बुद्धि ट्री में जो ड्रैगन फ्लावर है उसे लेने के लिए आया था, जिसे सुनकर गांव वाले उससे लड़ने के बारे में सोचते हैं, लेकिन कमांडर की स्पिरिट आर्मी को देखकर वे लोग पीछे हट जाते हैं। वहीं यह सब देखकर जेंग नाम का आदमी अपने वर्कर को तुरंत जनरल मैन को यह सब इन्फॉर्म करने के लिए भेजता है, जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि कमांडर अपने असिस्टेंट के साथ पेड़ के पास आता है और जैसे ही वो पेड़ पर हाथ रखता है तो उसे भी लियांग की तरह ड्रैगन फ्लावर पेड़ के अंदर होने का एहसास होता है। इसीलिए वो असिस्टेंट को अंदर जाने का रास्ता बनाने के लिए कहता है, जिसे सुनकर असिस्टेंट एनवायरनमेंट की पावर का यूज करके पेड़ के अंदर जाने के लिए एक पोर्टल ओपन करता है, जिसके थ्रू कमांडर पेड़ के अंदर चला जाता है। तो वहीं बाहर रेड बॉडी एक लेडी को वही सब बता रहा था जो जनरल मैन ने श्री को पिछले एपिसोड में कहा था कि बुद्धि ट्री सिर्फ एक पेड़ नहीं है, वो अपनी पावर से सारी स्पिरिट की बैड मेमोरीज को मिटा देता है, जिससे हम समझ पाते हैं कि कमांडर ड्रैगन फ्लावर को पेड़ से निकालकर स्ट्रीट पर की सारी स्पिरिट्स को एविल स्पिरिट में बदलना चाहता है और वो ये सब जनरल मैन को तकलीफ देने के लिए कर रहा है, क्योंकि जनरल मैन गांव वालों से काफी प्यार करता है। तो दूसरी तरफ जो बंदा जनरल मैन को कमांडर के बारे में इन्फॉर्म करने के लिए जा रहा था वो बीच रास्ते में ही रुक जाता है, क्योंकि कमांडर ने पेड़ के अंदर से ड्रैगन फ्लावर निकाल लिया था, जिसके कारण अब वो कभी भी इविल स्पिरिट में बदल सकता है। वहीं ड्रैगन फ्लावर निकलने के बाद पेड़ की सारी पत्तियां झड़ने लगती हैं जो पानी में गिरकर बटरफ्लाई बनकर उड़ रही थी, जिसके बाद हम देखते हैं कि ड्रैगन फ्लावर ना होने के कारण पेड़ सड़ जाता है, साथ ही में अपने आप उसमें आग भी लग जाती है, जिसे इस तरफ लिंग मिंग भी महसूस कर लेता है। इसीलिए वो लड़ना छोड़कर तुरंत जनरल मैन के साथ देखने के लिए जाता है कि आखिर में हुआ क्या है। तो इस तरफ गांव वाले पेड़ पर लगी आग बुझाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब काफी ज्यादा देर हो चुकी थी क्योंकि बुद्धि ट्री पूरी तरह से जल रहा था और ऐसा होते ही सारी स्पिरिट्स को अपनी बैड मेमोरीज यानी वे लोग कैसे मरे थे उसके बारे में याद आने लगता है, जिसके कारण वे लोग इविल स्पिरिट में बदलते जा रहे थे। वहीं ये सब देखकर कमांडर अपनी स्पिरिट आर्मी को गांव की सारी इविल स्पिरिट को मारने का ऑर्डर देता है। तो दूसरी तरफ हम श्री और गोयर को एक रूम में छुपे हुए देखते हैं, मगर तभी वहां पर स्पिरिट आर्मी के लोग आ जाते हैं, लेकिन इससे पहले कि वे दोनों पकड़े जाते वे लोग खिड़की से भाग खड़े होते हैं। वहीं बाहर का नजारा देखकर वे दोनों हैरान थे क्योंकि स्पिरिट आर्मी के लोग एक एक करके सारी इविल स्पिरिट्स को खत्म कर रहे थे, जिसे देखकर श्री गोयर को लेकर वहां से भागने लगती हैं। वहीं भागने के दौरान गोयर को अपनी मोम की याद आती है कि वो कैसे मरी थी, जिसके कारण अब वो भी इविल स्पिरिट में बदलने लगता है। इसीलिए श्री उसे गले लगाकर इविल स्पिरिट में बदलने से रोकने की कोशिश कर रही थी, मगर इससे कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि गोएर जल्द ही इविल स्पिरिट में बदलकर उस पर अटैक करने ही वाला था कि तभी स्पिरिट आर्मी के लोग गोएर को हमेशा के लिए खत्म कर देते हैं। तो दूसरी तरफ लिंगमिंग के साथ जनरल मैन गांव के बाहर आता है, जिसके पीछे थोड़ी ही देर बाद लियांग और शियालिंग भी आते हैं और वे लोग अपने सामने का नजारा देखकर हैरान थे, क्योंकि बोद्धि ट्री के साथ साथ पूरा गांव नर्क की आग में जल रहा था। इसके बाद जब जनरल मैन गांव में जाता है तो वहां पर उसे एक भी स्पिरिट नहीं दिखती, मगर तभी एक इविल स्पिरिट उस पर अटैक कर देता है, जिसे जनरल मैन मारने ही वाला था कि तभी वो देखता है कि वो इविल स्पिरिट और कोई नहीं बल्कि उसका दोस्त जेंग था, जिसके साथ वो हर रोज चाय पीने के लिए बैठा करता था। वहीं जेंग की इस हालत को देखकर उसे काफी ज्यादा बुरा लगता है, मगर अब उसके पास कोई और रास्ता नहीं होता, इसीलिए वो दिल पे पत्थर रख के जेंग को खत्म कर देता है। जिसके बाद वो उसी टेबल पर जाकर बैठता है जहां बैठकर वो जेंग के साथ चाय पिया करता था। वहां पर जेंग ने एक चाय जनरल मैन के लिए बनाकर रखी थी, जिसे जनरल मैन जेंग की याद में पी जाता है। तभी हम कई सारे इविल स्पिरिट्स को जनरल मैन की तरफ आते हुए देखते हैं, मगर इससे पहले कि वे लोग अटैक कर पाते तभी आसमान में फटाके फूटने लगते हैं, जिसे देखकर सारी इविल स्पिरिट्स फ्रीज हो जाती हैं। जिसके बाद जनरल मैन दुखी मन से एक एक करके सारी इविल स्पिरिट्स को खत्म करने लगता है। वहीं अगले सीन में हम देखते हैं कि पूरे गांव में अब सन्नाटे के अलावा और कुछ नहीं बचा था, सारे लोग इविल स्पिरिट में बदल गए थे। तो इस तरफ लियांग और शियालिंग जलते हुए बुद्धि ट्री के पास आते हैं, जहां पर जनरल मैन इविल स्पिरिट्स को खत्म कर रहा था। तभी एक लड़की उन दोनों पर अटैक करती है, लेकिन लियांग उसे खत्म करने के लिए रोकता है। ये देखकर शियालिंग लियांग को ऐसा करने से मना करती है, जिस पर लियांग उसे कहता है कि एक बार नॉर्मल स्पिरिट इविल स्पिरिट में बदल गई तो उसे कोई भी अच्छी बात याद नहीं रहती, याद रहता है तो बस हेट्रेड और लस्ट, जिसे सुनकर हम समझ पाते हैं कि लियांग को अब समझ आ गया था कि बचपन में सिस्टर के इविल स्पिरिट में बदलने के बाद साओ ने उसे खत्म करके सही किया था, क्योंकि इविल स्पिरिट को वापस नॉर्मल स्पिरिट में नहीं बदला जा सकता। तो इधर शियालिंग से बात करने के बाद लियांग अपनी वेपन के फ्लेम्स का यूज करके एक ही झटके में बुद्धि ट्री के आसपास की सारी इविल स्पिरिट्स को खत्म कर देता है, ताकि जनरल मैन को उन्हें खत्म करने में और तकलीफ ना हो। जिसके बाद अगले सीन में हम कांस्टेबल को देखते हैं। उन लोगों को पूरा भरोसा था कि इतना सब खोने के बाद जनरल मैन चुप नहीं रहेगा, इसीलिए वे लोग हीरोज हॉल के एक वॉरियर को ये सब संभालने के लिए देते हैं। साथ ही में उसे Rakshasa Street के मैटर की भी जांच करने के लिए कहते हैं, जिसके साथ ही ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।